आप में से बहुत सारे ऐसे लोग जो अपने Relationship में एक प्रॉब्लम हमेशा फेस करते हैं। मुझे हमेशा लोगों का कहना होता है किसी इंसान के साथ हम Relationship में थे या फिर किसी इंसान के साथ Relationship में होना, ठीक है, और एक समय ऐसा आता है कि वो उस इंसान का जैसे चंचल मन है, ये ह्यूमन नेचर है, इंसान का नेचर होता है जिसको तुरंत ही कोई चीज़ अगर अच्छी लगे तो इस चीज़ को छोड़ के उसके पीछे भागना, ये इंसान का नेचर है, ठीक है ना। उसका माइंड होता है जो घोड़ा होता है, मैं हमेशा बोलता हूँ हमारा जो दिमाग है ये घोड़ा है, घोड़ा ये घोड़े की तरह इधर उधर भागता है, इसको खींच के रखना हमारा काम है। लेकिन हमारा चंचल बॉयफ्रेंड, हमारी चंचल गर्लफ्रेंड, उसके लाइफ में कोई Third Person आ चुका है या फिर एक ऐसा इंसान जिसके पास वो ज़्यादा अटैच हो रहा है, हमारी वाइफ होगी, हस्बैंड हो गया, कोई भी Relationship हो, if you have any kind of relationship, कि एक ऐसे Relationship में है जहाँ पे बार बार वो इंसान Third Person के पास जा रहा है, कोई Third Person आ चुका है या फिर हमें डाउट है कि कोई Third Person हमारे Relationship में इन्वॉल्व हो चुका है, कोई Third Person हमारे Relationship में आ चुका है, ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए या फिर ऐसे सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं। हमेशा लोग मेरे पास रो रहे, बहुत सारे लोग मेरे पास कॉल पे हमेशा इमोशनल हो जाते हैं, रोना स्टार्ट कर देते हैं। मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, रोने से कुछ नहीं होता। आपका पार्टनर है जो किसी और के पास जाना चाहता है, किसी और के पास चला गया है। मैं आपको दो कंडीशन बताऊंगा। एक तो जो आपका पार्टनर है पहले Clear कर दो कैरेक्टरलेस है, मैं आपको पहले बता दूं उसके साथ आपका कोई फ्यूचर है नहीं, ये चीज़ मैं आपको Clear बता दूं। फिर तो भी बहुत सारे लोगों को चुल मची होती है कि उसको वापस हमारे पास कैसे अट्रैक्ट करे, उसको वैल्यू कैसे रियलाइज़ करवाए, या फिर कैसा ऐसा करे कि उसको पता चले कि हाँ मैं लाइफ उसकी लाइफ में इंपॉर्टेंट थी या फिर इंपॉर्टेंट था, Third Person के पास जाने की ज़रूरत नहीं थी, या फिर उसको उसके पास जाने से कैसे रोक सकते हैं। ये बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन होते हैं। मैंने सोचा चलो बता देते साइकोलॉजी इसके बारे में क्या बताती है, ठीक है ना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश, आप देख रहे हैं Tips with Harish. चलिए शुरू करते हैं। आप सभी को बता दूं, मुझसे पर्सनली कॉल पे बात करें आप Instagram पे या फिर व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं कॉल बुक कराने के लिए। कॉल बुक करा के आप मुझसे वन एंड वन कॉल पे बात कर सकते हैं। जो भी अपनी प्रॉब्लम आप मुझे शेयर कर सकते हैं कॉल पे, ठीक है। अभी मैं आते टॉपिक पे। जिस इंसान के साथ हम Relationship में थे, ठीक है, हम Relationship अच्छा चल रहा था, सारी चीज़ें चल रही थी, मुझे बहुत सारे लोग बोलते हैं अच्छे से चल रहा था, लेकिन एकदम से ना उस इंसान का बिहेवियर चेंज हो गया, थोड़ा सा उसकी एक्टिविटी चेंज हो गई, उसका टाइम देने का जो समय था, वो जो शेड्यूल था वो चेंज हो गया। उसने मेरे को टाइम देना बहुत बंद कर दिया, काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया। कॉल मैसेजेस जो हमारा टाइमिंग था रात का या फिर सुबह का, दोपहर का, जो भी होगा, उस टाइम पे उसका कॉल बिजी आने लगा। रात को मैक्सिमम कपल्स रात को ही बात करते, तो उसका टाइमिंग चेंज हो गया, उसका नंबर बिजी आने लग गया। तो मुझे थोड़ा सा डाउट किया और मैंने चेक किया तो पता चला उसकी लाइफ में कोई Third Person आ चुका है, मतलब कोई फ्रेंड हो हो सकता है, कोई फ्रेंड हो सकती है, या फिर वो कोई दूसरी गर्लफ्रेंड बना सकता है, या फिर उसकी एक्स हो सकती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें। बहुत सारे लोगों की यही प्रॉब्लम है, एक्स उसकी लाइफ में आ जाती है, एक्स उसके लाइफ में आ जाता है, ठीक है। तो फिर हम उस इंसान को कैसे रिमूव करें या फिर उस इंसान की जगह हम कैसे लें, उसको कैसे फील कराएं कि देख मैं हूँ तेरे लिए। हम लोग यहाँ पे सबसे बड़ी गलतियाँ करते हैं, बहुत सारे लोगों की जो गलती होती है, पहले गलतियाँ बता देता हूँ, ठीक है ना। हम उस इंसान को ये चीज़ बताते हैं कि यार देख तेरे लिए ना वो इंसान अच्छा नहीं, देख उसका कैरेक्टर ऐसा। हम क्या करते हैं, Third Person की जो बुराई है या फिर Third Person के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। मैक्सिमम लोगों की ये गलती होती है, वो ना अपने Third Person जो होता है जिस जिसके साथ आपका पार्टनर बात करने लग गया, मैक्सिमम लोग उस इंसान से बात करने की कोशिश करते हैं, उससे कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं और कर भी लेते हैं और उसके बारे में जानते हैं, उसको बताते हैं तो उससे बात क्यों कर रहा है, तो ऐसा क्यों कर रहा है। ये सबसे बड़ी मिस्टेक होती है। पहली चीज़, आपको Third Person से बात करने की कोई ज़रूरत नहीं, उसका कॉन्टैक्ट लेने की कोई ज़रूरत नहीं, उसको देखने की भी कोई ज़रूरत नहीं, उसका पास्ट जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं। और दूसरी गलती ये है कि फिर हम अपना अपने पार्टनर को बता दें कि उससे मैंने बात की, उसका ये है, उससे ये ऐसे कैरेक्टर लेस है, वो कैरेक्टर लेस, वो तेरे लिए अच्छा नहीं, वो तेरे लिए अच्छी नहीं, तुम उसके भाई बन चुके हो, तुम उसकी बहन बन चुके हो क्या, तुम उसके लिए पार्टनर ढूंढ रहे हो अच्छा अच्छी, अरे यार ये चीज़ क्या लगा रखी, सिंपल सी चीज़ है, उसके लिए कौन अच्छा है कौन नहीं है उसको पता है, वो अक्ल थोड़ी, उसके अंदर अक्ल नहीं है क्या, गधा थोड़ी हो, गधी थोड़ी हो। हम खाना खाते हैं, वो भी खाना खाता है, उसको पता होनी चाहिए, उसको पता होनी चाहिए कि उसके लिए सही क्या है, उसके लिए क्या गलत है, ये चीज़ उसको पता है। लेकिन नहीं, हमें तो चुल मची है, हम बताएंगे नहीं यार, हम बता देते हैं फिर वो हमारे पास आ जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, ये हमारी मेंटेलिटी होती है। उसको जाना है वो जाएगा, जितना उसको समझाने की कोशिश करोगे, जितना उसको आ, उससे झगड़ा करोगे, जितना उससे आर्ग्यूमेंट्स करोगे, उतना आपका relationship ख़राब होगा। उस इंसान की जो वैल्यू है उसकी नज़र में बढ़ती जाएगी और आपकी गिरती जाएगी, क्योंकि जो सामने वाला इंसान है उसको ये बोलता है कि तू एक काम कर, तू तेरे बंदे के पास जा, तू तेरे बंदे के पास जा, और हम क्या करते हैं, तू उसके पास मत जा। तो वो जो बंदा है वो वैल्यू अपनी गेन कर रहा है इसकी नज़र में, क्यों? क्योंकि वो बोल रहा है ना, वो तो Clear बोल रहा है तू जा। और हमेशा हमेशा ह्यूमन नेचर ये होता है, ह्यूमन नेचर ये बोलता है कि इंसान उसी के पीछे भागता है जो उसको दूर करना चाहता है। ये साइकोलॉजी भी कहती है। वो इंसान जो है सामने वाला उसको छोड़ रहा है और हम क्या कर रहे हैं, पकड़ने की कोशिश करें। हमें बल्कि उसकी नज़र में गिरना नहीं है, जो सामने वाला इंसान है उसको गिराना है। कैसे गिराएंगे, हम क्या करते हैं, बुराई करना स्टार्ट करते हैं, वो ऐसा है, वो ऐसी है, उसका कैरेक्टर ऐसा है, वो दस के साथ सोती है, उसका ये भी बॉयफ्रेंड है। अरे यार ये चीज़ें मत बोलो, उसको सब पता है उसके लिए क्या ठीक है, उसके लिए क्या सही है, उसको सब पता है। एक चीज़ हमेशा याद रखना कि उसको बताने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये चीज़ करना है कि जब आपको लगे उसका बिहेवियर चेंज होगा, उसके लाइफ में कोई और आ चुका है, हमें पता चला, उसको बोलो कि भाई देखो मेरे को ऐसा ऐसे पता चला है, तेरी लाइफ में कोई और है या फिर तेरी लाइफ में ऐसा ऐसा, कोई दिक्कत नहीं, मुझे कोई बुरा नहीं लगा, तो जा सकता है, फिर तो जा सकते हैं। हमें क्या करना है, इस इंसान को हमारी तरफ से, देखो मैं सही से बता रहा हूँ, प्लीज़ सही से सुनना, हमारी तरफ से इस इंसान को अटेंशन देना कम करना है, कॉल मैसेजेस कम हो गए, केयर करना कम, प्यार देना कम, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमें कम करनी है अपनी तरफ से, साइकोलॉजी ये कहती है, ठीक है ना। अपनी तरफ से जितना अटेंशन कम दोगे उतना उस इंसान को ना थोड़ी सी इज्जत कम दो, उसको थोड़ा लगे। देखो इंसान को ना जितना इज्जत, हम क्या हमें क्या लगता है, बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, जब हमारा पार्टनर इधर उधर मुंह मार लेता है फिर हम क्या करते हैं, उसको ज़्यादा भाव देना स्टार्ट कर देते, ज़्यादा केयर करते, यार हम उससे ज़्यादा केयर करेंगे फिर ये मेरे पास आ जाएगा। ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। जितना केयर करोगे उतना ज़्यादा तुम्हारे पिछाड़े पर लात मारेगा, उतना तुम्हें भगाएगा वो इंसान। इसीलिए अपनी तरफ से केयर कम करो, अपनी तरफ से फीलिंग कम शो करो, अपनी तरफ से ज़्यादा एटीट्यूड, अपनी तरफ से थोड़ा एटीट्यूड में रहो, पॉजिटिव एटीट्यूड में रहो, उसको शो करने की जरूरत नहीं, अपनी इमोशनल शो, इमोशन शो मत करो। ये मत शो करो कि तू उसके पास गया मेरे को दर्द हो रहा है, कोई जरूरत नहीं, मुझे कोई दर्द नहीं हुआ, तू गया मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ा, ये शो करेगा ना, इसको बोलते हैं पॉजिटिव एटीट्यूड। हमेशा इंसान इसी पे फिदा होता है। हमें क्या लगता है कि उस इंसान की बुराई कर देंगे, अरे वो इंसान उसकी नज़र में अच्छा बन रहा है, जितना आप इस इंसान से लड़ोगे उतना वो जो इंसान उसकी नज़र में अच्छा बनेगा और आप बुरे बनोगे।
याद रखना, सही से समझाता हूँ, फिर से समझा रहा हूँ, क्लियरली समझना, क्लियर समझा रहा हूँ। जितना आप इस इंसान से लड़ोगे उतना ये वाला जो इंसान है Third Person, ये उसकी नज़रों में अच्छा बनेगा। आप उससे लड़ रहे हो, अरे यार ये बहुत इरिटेट करती है, ये बहुत इरिटेट करता है, इसलिए वो उसी के पीछे भागेगा। हमें क्या करना है, लड़ना ही नहीं, एकदम शांत रहना, साइलेंट रहना, कुछ नहीं बोलना है। तूने जो किया अच्छा बात है, कोई अच्छी बात है यार, तेरा तेरी काम, तेरा विश है या फिर तेरी लाइफ है, इट्स हर चॉइस, ये तेरी चॉइस है, मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ा। हमें उस इंसान से अटेंशन कम कर देना, फिर वो खुद तुम्हारे पीछे चिपकता हुआ आएगा, फिर वो ज़्यादा कॉल करेगा, हमें उठाना नहीं, दो मैसेज करेगा नहीं रिप्लाई देना, ज़्यादा कॉल करेगा नहीं रिप्लाई देना, एक कॉल उठाना, यार थोड़ा बिजी हो बात नहीं, ऐसा नहीं बोलना कि तूने ऐसा किया इसलिए मैं तेरे को छोड़ रहा हूँ, छोड़ रहा हूँ, कुछ नहीं, एकदम नॉर्मली अपने तरफ से अटेंशन धीरे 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 कम करते रहना। तो इस इंसान का जो आकर्षण रहेगा, इसका जो इसका जो अटैचमेंट रहेगा वो बढ़ता रहेगा। लेकिन अगर हम इसको इतना ज़्यादा चिपकने की कोशिश करें, ये दूर भागेगा। इंसान को चिपकने वाला इंसान नहीं पसंद है, ये उसी के पास जाएगा जिसके पास से जाना चाहता है। लेकिन हम जब अपनी तरफ से थोड़ा सा अटेंशन कम करेंगे, हम लड़ना बंद करेंगे, उसको इरिटेट करना बंद करेंगे, एक मेच्योर इंसान की तरह प्रेजेंट आओगे। लिख के दे रहा हूँ, कितना भी खराब Relationship हो, कितना भी वो सामने वाले के पीछे भागता हो, लेकिन याद रखना अगर आपके अंदर मेच्योरिटी है, साइकोलॉजी सही से यूज़ करेंगे। देखो बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे ऐसा कुछ नहीं होता है, जिसको जाना हो जाएगा, मुझे पता है जिसको जाना हो जाएगा। और मैं ये भी बोलता हूँ कि ऐसे कैरेक्टरलेस इंसान को मैंने स्टार्टिंग में बोला, ऐसे कैरेक्टरलेस इंसान को जाने देने में ही भलाई है। लेकिन मैं बोल रहा हूँ ना उन लोगों के लिए वीडियो जिनको चुल मची है, मेरे को लाना है, मेरे को लाना है, वैल्यू करवानी, तो कर लीजिए। सिर्फ अपने मेच्योरिटी से, सिर्फ अपने दिमाग से खेल खेलना है कि हमें इतना ज़्यादा साइलेंट हो जाना, हमें कुछ नहीं बोलना है कि नहीं घंटा फर्क नहीं पड़ता तो गया, हमें एकदम धीरे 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 दूर जाएंगे और धीरे धीरे तुम्हारे पीछे भागेगा, वो Third Person अपने आप निकल जाएगा, ठीक है ना। लेकिन हम जितना चिपकने की कोशिश करेंगे तुम्हें पिछाड़ पर लात मारेगा, तुम्हें हट करेगा और Third Person के पास जाएगा। क्यों? क्योंकि तुम उसको इरिटेट करोगे, उसकी नज़रों में तुम गिरोगे और Third Person जो उसकी नज़रों में अच्छा बनेगा। इसीलिए लड़ना झगड़ना ये सारी चीज़ें बंद करो, उस इंसान के पीछे भागना बंद करो। वो Third Person जो उसकी नज़र में वैल्यू गेन कर रहा है और आप गिरा रहे हो अपनी वैल्यू, अपनी वैल्यू गेन करनी तो उसको जो सामने वाला इंसान उसके पास जाने दो, हमें उसको रोकना नहीं, कोशिश नहीं करनी, झगड़ा नहीं करना है। जितना झगड़ा करो ऐसे शो करो मुझे फ़र्क नहीं पड़ा। जब आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा ना तो उसको लगेगा कि यार इस इंसान को खो तो नहीं दूंगा ना, ये डर आ जाएगा। लेकिन अभी आप चिपकने की कोशिश करो, उसको डर नहीं रहेगा, वो इरिटेट होगा कि यार ये क्या पीछे पड़ रही, जाने भी नहीं दे रही, उसको वो चीज़ों में मज़ा आएगा उसके पास जाने में। लेकिन जब आप अपनी तरफ से अटेंड, देखो इंसान ना जब मान लो किसी कोई इंसान झगड़ा करता है फिर कोई इंसान को कोई अंदर से तोड़ देता ना, जो इंसान झगड़ा करता है ना उसको वैल्यू नहीं होती। लेकिन जिस इंसान को किसी ने तोड़ दिया वो कुछ नहीं बोलता है, साइलेंट होकर चुप होकर वहाँ से चला जाता है, तो बाद में उस इंसान को अपने आप रियलाइज हो जाता है कि यार मैंने गलती तो नहीं कर दी ना। इन ह्यूमन नेचर, आप भी सोचो, आपको आपने भी किसी को डांट दिया और उस इंसान ने बिना कुछ बोले चला गया, हमें भी थोड़ा सा रियलाइज होता है यार मैंने ज़्यादा तो नहीं बोल दिया, उस इंसान को बुरा लगा। ये ह्यूमन नेचर है। वैसे होता है साइलेंट रहो, कुछ बोलना नहीं, कुछ नहीं, मजे लेना, सिर्फ साइलेंट रह के चुप रह के अपने आप कॉल में कॉल मैसेज करेगा, इग्नोर करना है, ज़्यादा कॉल मैसेज नहीं उठाने, वो जो Third Person अपने आप रिमूव हो जाएगा। और मैं एक चीज़ बता दूँ लास्ट में जाते जाते कि उस ऐसे इंसान के पास जाने से अच्छा तो छोड़ ही दो, मैं तो यही सजेशन देता हूँ, लेकिन तो भी आपको चुल मची है तो Third Person, ये हस्बैंड वाइफ जो होते हैं जो डिवोर्स नहीं दे सकते उनके लिए ये वीडियो है ताकि वो अपने Relationship को ठीक कर सके। देखो लड़ने से और ज़्यादा गिरोगे, लड़ो मत, पहली चीज़ प्लीज़ हाथ जोड़ रहा हूँ, लड़ो मत, उस इंसान को इरिटेट करो मत, दूर हो जाओ उसकी लाइफ से, धीरे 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 रिमूव, उसको कॉल मैसेज कम, प्यार देना कम, अपने लाइफ में खुश रहो, ऐसे शो करो मैं खुश हूँ अपनी लाइफ में। देखो इंसान कैसा आता है, ये साइकोलॉजी कहती है।
आई होप कि आपको वीडियो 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 पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much watching this video. Take care, bye bye.